बिहार के भुचपुर जिले में युवक की हत्या के बाद महिला को निर्वस्त करने के मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है पुलिस ने इस मामले में राज़त नेता कोशल किशोर यादव समेट 6 लोगों को गिरफतार किया है सभी की गिरफतारी बिहियां के जमवा गाउं से हुई है इस से पहले सोमवार की शाम रेलवे ट्रेक के पास एक युवक का शब मिलने से नाराज ग्रामीनों ने आकर बिहियां की कई दुकानों और वाहनों में आग लगा दी थी आक्रोशित ग्रामीनों ने हत्या के आरोप में रेड लाइट एरिया की एक महिला को भी पीटने के बाद निर्वस्त करके गुमाया था घटना जिले के बहियां थाना क्षेतर के बहियां स्टेशन की है जहां युवग का शव मिला था मृतक की पहचान विमलेश साव के रूप में हुई थी युवग की हत्या में एक महिला की समलिप्तता के शक में आक्रोशित ग्रामीनों ने बीच बजार में महिला को निर्वस्त कर पीतना शुरू कर दिया था महिला रो रोकर अपनी बेगुनाही का सबूप दे रही थी लेकिन आक्रोशित प्रामीन कुछ भी सुनने को राजी नहीं थे प्रामीनों ने आरोप लगाया है कि युवग की हत्या करके रेलवे ट्रैक के पास जान बूज कर फेका गया है वहीं दूसरी और मृतक विमलेश साव के परिजनों का कहना है कि विमलेश परीक्षा देने आया था उसे दो लोगों ने जान से मार कर रेलवे ट्रैक के पास फेका है